अरे रे, जरा इन दो मशूर क्यूटी इसको बात करते हुए तो देखो फिरा वो प्यारी से पढ़ा को रीना का मज़ाक उड़ा रहे है और उसके सान्विच का कितना गालत जूली रीना का सोडा उसके हाथ से छीन लेती है नहीं, बर्गर नहीं ओ, ये बदमाश तो काबू के बाहर हो रहे है ये रीना का स्वादिश्ट खाना उसी के सामने खा रहे है ये तो बहुत ही निर्दई है टाटा, खाने के लिए शुक्रिया ओ, तुम्हारा हो गया रीना अपनी मा को बुलाती है पुलिस वाली मैदम बिल्डिंग में ही है अंदर चलो तुम बदमाश छुपे ही रहना रीना, ओ, जरा इससे तो देखो जूली और मार्क उसके पीछे-पीछे बहुत ही अच्छा वो, जल्दी मिस आमी, हमारी फिजिक्स टीचर और वो अपनी क्लास में एक कैंडी तक नहीं आने देंगी फिजिक्स तो पहले ही डरावनी है माडम, हाँ तुम उस कैंडी के साथ कहीं नहीं जा सकती अरे यार, ये गई धेर में रीना, तुमने ये कैसे होने दिया इतनी जल्दी नहीं रीना अपनी कैंडीज आसानी से दे देती है ये भी गई धेर में जी मिसामी कोई दिक्कत नहीं हम पुलिस आफिस में है जहां की चीफ रीना की मम है वो एक बड़े केस पर काम कर रही है हम ज्यादा नहीं पता सकते जब ट्रेसी फोन पर होती है तब रीना एक अपराथी की तस्वीर अपनी टीचर की तस्वीर से बदल देती है मा मा क्या आपी इसे ढून रही हो पहले तो ट्रेसी सोचती है पर फिर वो उस केस पर काम करने के लिए तयार हो जाती है येस रीना की तरकीफ काम कर गई अब मिठाई खाते है और कम्प्यूटर पर खेलते है अरे क्लास का समय मिस एको अंदासा नहीं है क्या होने वाला है मिस गिल्मोर पीछी मुर्ती है हलो मादम ए क्या ये आप है आपको गिरफतार किया चाता है हमारे साथ चलिए और ये आम कई लड़कियों तुम्हारी टीचर घिरफतार हो गई और इस नो क्या जिरून का क्या इसे कानून के वरुद करा दिया गया है ये चलो अतना सामान ले आओ मुबारेखो लड़कियों स्वादिश दुपहर के मतलो और टीचर्स की शुब काम आए मीठे की बचार होने वाली है हाइफाइफ मुझे भूख लगी है मुझे भी क्या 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 हो रहे मुझे खाना चाहिए मुझे खाना चाहिए मेरी बच्चे भूखी है मुझे जाना पड़ेगा चलो कौन है मुझे बढ़ना नहीं है तुम बाहर कैसे आए हमें बढ़ना नहीं है बच्छे ओ, ये मैं हूँ, तुम्हारी मॉम मॉमी, मैं तुम्हारी लिए खाना लाई हूँ, कि लो ये, लव यू मॉमी, आप बहुत प्यारी हो मॉमी का खाना सबसे अच्छा बात तो सही है वाउ, इस जगे को तुदेखो ये अलमारी ये तो मा का सूट है जिससे उन्हें पुलिस की शक्तिया मिलती है चलो इसे पहनते है बढ़िया अगर हम इसे स्कूल पहन जाए तो क्या होगा क्लास में ये क्या है सभी स्टूडन्स सही व्यवार रखे हमारे कमरे में पुलिस वाली है सब सीधे बैठ जाते हैं जूली के अलावा चीख है रीना, चलो क्लास के लिए बैठ जाते हैं माग अपनी कीमती कैंटी उसे देता है एलसा भी पलस्वारी रीना के लिए कज भी इस सूट को पहन के तो और घूमना पड़ेगा है न वो अपने लिए स्क्रीपिंग ब्यूटी से भी कुछ ले लेती है लगता है मागे पास सूट नहीं है और उन्हें पूरा अंदाज़ा है कि वो कहा गया और नहीं रीना जूली से बदला लेती है हे भगवान कितना गलत है मेरा सूट किस ने लिया रीना अपनी दोस्ट को आगे कर देती है इसने लिया माँ जूली बहुत मुसीवत में है और उसे पता भी नहीं है सब्रभाद जूली ने तुम्हे फसा दिया क्या? जील अभी? ओ नहीं क्या? रोको, मैं निर्दोशू क्लास तुम बुझे उस ट्रेडमिल के बारे में क्या बता सकते हो? केली गहरी सोच में है और क्यरी उसे ये भी नहीं पता कि हम किस क्लास में है ये स्कूल का आखरी हफता है वैसे एक पिंग डेस्क मैडम शायद इसी वजह से वो किताब पढ़ने लगे अरे हाँ, एक स्नाइक प्लीज इतनी सारी कैंडी फ्रेडना दायक मतलब सीखने की फ्रेडना मिस जोनोवैन, क्या आप विश्वास कर सकते हैं? तुमारी परिक्षा का समय खत्म हो रहा है यहाँ देखते हैं ए भगवान ओ, सारी जवाब यहाँ है ख्याली के पेपर पे सेक्योरिटी टेस्ट बदल देती है वो ऐसा कर सकते है वो अमीर है केरी का पेन काम नहीं कर रहा मुझे एक नया लाकर दो केरी ने कहा हाँ एडम, छीजों को बिगारने के लिए सेक्योरिटी बदा केरी की जैक्स पर डाल देती है केरी नहीं यह अब केरी का काम है बेलको नहीं मिस्स डी कुछ कीजिए खेली आपकी बढ़िया स्टूडेंट है आपको उसे बचाना होगा क्या? मिस्स डी दिन बचा लेती है उसी दिन तुम दोरो सो लाने तक यही रहोगी करो कितना बढ़िया दोनो कब के कस समय आथे खाय कापकेक का समय मा? मा मदद क्रेसी सब ठीक करने आ गई है हमें इस कापकेक टेस्टर के रहे सिको सुलजाना होगा हमें कुछ सस्पेक्स को पकड़ना है देखो कोई इन में तो जाना पहचाना नजर नहीं आ रहा ये रहे खोन सा राक्षा से सकाम करता है हे भगवान हम् अलेक्स एक मस्पूत लड़का है पर रीना उसे नहीं पहचान पाती है एलसा अपने चोरी के कारनामों के लिए पूरे शेहर में मशूर है पर वो भी देखी हुई से नहीं लग रही इसके चेहरे पर लगा ये निशान कुछ दो इशारा कर रहा है जोरा पास से देखते हैं आह ये 110 प्रतिशत कॉपकेक आइसे है ये ही है इनमे से सबसे तगराही कॉपकेक चोर निकला इसे ले जाओ आफिसर टी बहुत बढ़िया शिनाक्त रीना कैसे तुमने इस शेहर को कॉपकेक मंचर से बचाया आह दोस्तों थोड़ी देर बैट जाए और रीना को उसके केक का इनाम देने दी थिये वा कमाल क्या ये एक बाइट है मतलब केक मंचर की बाइट उसने फिर हमला किया हाई केट, हाई वाई वाई स्क्रीम्स तो गजब लग रही है बेबी वाव तुम क्या कर रही हो? एक स्क्राचर, ठीक है कीमत एक मिलियन डॉलर ए भगवान बेबी ने अपनी मा को अमीर बना दिया कितना बड़िया वो हो हो, सैयार हो जाओ अमीर माव को वैसा लग ना भी तो पड़ता है देखो ज़रा शांदार केट बेबी केट, तुम्हारा इनाम क्या है? एक डॉलर नहीं तो हमारी केट और कापणी के किस्मती खड़ाब थी आईस क्रीम नहीं और नहीं बड़िया कपड़े क्या यार वैल के पास फुरा क्या टीटप है और एक प्रोफेशनल अउसिस्टेंट के हर्द है बेखो क्या टिक टप मूव्स हैं उसको देखो ज़रा यहां देखो वाँ, सच में उन सारे कमेंट्स और लाइक्स को देखो कितना बड़िया है तुम्हें काफी फैंस मिल गए वाँ, बड़िया मैरी के पास भी एक आइडिया है ओ, तुम भी रिकॉर्ड करने वाली हो बड़िया तुम भी टांस कर सकती हो बहुत अच्छे मेरे पास एक आइडिया है हम बहुत तेज भागेंगे और उसके कपड़े ले जाएंगे ओ, नहीं जल्दी से अपने फोन को बंद करो रुको, उन सारे कमेंट्स और लाइक्स को देखो ऐसा लगता है तुम्हें भी कुछ फैंस मिल गए लगता है राजकुमारी एक ऐसी लड़की नहीं है जो डांस कर सकती है चुनाव है चुनाव स्वस्थ खाने के बूत में स्वागत है एलसा आपका ओडर लेगी ठीक है, ये लीजिए ये चमकती नई व्राक बगीचे की ताजी सेहत से भरपूर ये आई मैरी क्या है ये? वो धिर सारा जंक फूट मंगवाती है नहीं हो सकता दोस्त मा ये तो वहियात है मेरे पास खानी के लिए कुछ पी नहीं ओ, नखरे वाली मा अपने बॉरी गाट के साथ आई है वो बिचारी एलसा का दिन वेकार कर रही है जाओ खाना लेकर आओ एलसा अपने सारे सामान को अमीर मारी के लिए बदल रही है वहाद ही बुरा जितने भी स्वस्त खाने की चीज़े थी उनकी जगए अभे वेकार जंक फूट ये सारी सबजियां घर पर उगाई हुई थी ठीक है, अमीर लड़की के इच्छा पूरा करना ही उसका काम है ये पोस्टर लगता है कि दुकान को हमेशा के लिए बदल दे रहा है गलत हमारा काम हो गया अमीरों ने कहा केट, सबजियां नहीं छोड़ो भी यार मैरी सब का एक लेगी ठ्रे को बढ़ दो और जब तक उसका खाना आता है हो सेलफीज लेती है आपकी ट्रे लगबट तयार है ठीक है बस कुछ चीज़े और हो गया पैसे शुक्रिया, मज़े करो बाई अमीरों की क्लास में है और उसके साथ ही मस्टर सिक्योरिटी की वज़ह से बोर्ट देख नहीं पा रहे अरे यार तुम्हें याद दिला दिया लंच का समय सही, चलो तुम्हें तयार करे राजकुमारी को सुनहेरी सिल्क शीट्स पर ही खाना है वाव लो, और अब एक आईवरी प्लेट मैडम, आज क्या लेंगी मैने ऐसा कुछ भी पहले कभी नहीं देखा केट बस एक डोनट लेती है रीना भी मुझे लगता है कि मैल भी यहीं लेगी चिंता नहीं चिंता मत करो जहां से ये आया है, वहां और भी है नहीं, इश, लड़की को क्या चाहिए मा को बुरा लगा साधारण सौइस के आम डॉम्स, चिंता नहीं तुम्हे याद है उसके बच्चे की पक्की सोने की डाइट है हाहा हाहा, हाहा हाहा, सच में मैं भूल चाती हो कि मा कितनी अमीर है वज़े करो मैली हाहा ये स्वादिश लग रहा है ओ हाहा सारी दोस्तों तुम्हारे डूनट्स पीके है सच में क्लास में स्वागत है सब लोग महनत से मैल का मज़ाग बना रही है बेचारी लड़की क्या उसके उपर थूख की गोले कोट आग रहा है इश इस औरत को थोड़ा आराब दो ये क्या कर रही है लूजर ओ मैल लंच का समय क्या रेमन का ब्लोग फ्लेवर पैक भी नहीं मा आरे बेटी तुम चांती हो कि मॉम तुम्हारे लिए हमेशा कोशिश करेगी ये ये ची क्या तुम ऐसा नहीं चो तुम खाना चाती हो वो काट लो अरे मा मुझे पता है कि हम ज्यादा नहीं खरीच सकते पर ये तो घद है ठीक है चलो इस खाने को तयार करे सही हमेशा बस गरम पानी की ही जरूरत है डालने का समय सटी चक्के देखो चिंता नहीं तुम कागस नहीं खा सकते बेवकूफ ची के बिचारी लड़की हेई स्कूल कैसा है ओ नहीं स्कूल के शैतानों की वही पुरारी कहारी बिचारा डैनी और उसका फोन खराब हो गया बहुत बुरा बढ़ा खूँ मा, मा उससे बताओ की क्या हुआ डैनी उसका फोन चत्ना चूर हो गया मा मदद करेगी इधर देखो ये देखो मा का जादूई 3D प्रिंटिंग पैन हमारी मदद करेगा हाँ, ऐसे ही बढ़ा फोन केस इस पर है सभी के फेवरिट चानल विंक विंक सब त्यारे जैनी के लिए होड़ अब ये फोन बिलकल सुरक्षित है और मा ने तुम्हारी लिए एक और चीज़ बनाई है एक खास हेलमेट कितना बढ़िया शुक्रिया मा और ये अगर वो शैतान तुम्हें तंग करे हाँ वाउ लैला इतना शांदार गुलावी डाइमन दाग कि डिजाइनर है विलकुल फ्लाटिनम काटियर एहलसा ये क्या है नया गार्बेज फॉल 2021 किस कलेक्षिन कितना बुरा है उसके माता पिता ये ही दे सकते है उसी रात एक चोड हे भगवान चोर एक साइन लगा देता है बिली आइलाश एलसा की ड्रेस में शायद मुझे पता है कि ये चोर पाउन है हाँ सही एलस ने बिली से पहले ये लिख लिया लाइला भी एलसा का ट्रेंड फॉलो करने वाली है लड़की तुम्हारे कपड़े बहुत सही है ये तो परफेक्ट हो गया स्टिपर्स पास करो छेद बढ़िया है गलती से किया तो और भी बढ़िया ज्यादा अस्ती गरीब लड़की के लिए ठोड़े धबबे इप कमाल लोन मुझी लगता है कि मादा पिता पहली बार खाना खाने बहर आए है वह अधी महेंगा हम ये नहीं खरीच सकते एलसा पैसे दे रही है ठीक है फिर चलो क्या हम ओडर के लिए तयार है मुझे लगता है हाँ एलसा तीन शूशी मंगाती है पर वो इसके पैसे कैसे देगी एलसा परिवार को शान्त रहकर मसे करने के लिए कहती है इस बहुत ही बढ़िया खाना है अफ्लाइ चिन से साफ पानी में तैती मचलियों से बना हुआ वाउ देखते हैं कि मादा पिता को कैसा लगा चलो भी पिता जी चॉप चॉप मा खा कर देखो हाँ बिल्कुल शांदार बस वो चॉपस्टिक्स को इस्तिमाल करना समझ ले धीरे धीरे एलसा धीरे धीरे हो गया वेटर हमारे हो गया है बहुत बहुत शुक्रिया अब हम देजर्ट लेंगे हम लोड जाएंगे अलसा ठीक है स्वादेश्ट कपकेक्स सब के लिए एक मादा पिता ऐसे करे हैं जैसे उन्होंने भूत देख लिया हो तुम तीनों मज़े करो चलो भी विलासियत के मज़े लो स्वादेश्ट और कपकेक रैपर नहीं सिता जी माँ अमेज़्ट है अब हम चेक और ले जाने के डबों के लिए तयार है वेटर ये लीजिए हे भद्वन मादा पिता ने इतने पैसे के बारे में कभी नहीं सुना पर एलसा सब सहाल लेगी पैसे से नहीं एक प्लास्टिक खौकरोच से ओ ये बड़िया होना चाहिए सुनिए ज़रा मेरे खाने में कीड़ा क्यूं है बेटर होगा अगर इस जिना के पैसे हमसे ना लिये जाए नहीं तो दुनिया को इसके बारे में पता चल जाएगा मूवी का समय हेई केमल वी आईपी प्रवेश थाउजन डॉलर्स केट इतना नहीं दे सकती उसके पास नहीं है क्या ये मजाख है भागो वेल के लिए परिशानी रही वो उस कीमत पर हसती है वो विशाल पाप मुझे लगता है कि हमें टिकेट मिल गया केटी कैट वेल तुम्हारे लिए एक कौट्चीज और मिस्टर मूवी गाड रिटायर हो सकता है वो केट को नहीं देखता अराम से इस मूवी के मज़े लेने का समय ये अभी भी थिएटर्स में नहीं आई है एक खाउस 3D प्रिव्यू अरे वाँ वेल का पता चलने वाला है कि उस पाप ने क्या है अब कभी भी ये लो ये क्या अरे मुझे लगा कि इस पॉपकॉन में बाल है कैसे हैं आप सब अपनी टेस्ट के लिए तयार हो जाओ शबकाम नाए तुमने इस के लिए काफी पढ़ाई की है दिखा दो लेला मेहनत करती है जब तक आईडिया जब कोई नहीं देख रहा होता वो अपना फर्रा निकालती है सारे जबाब उसके सामने है क्या तुम नकल कर रही हो पेपर में? इस परिवार में हम आईफोन से नकल करती है तुम मज़ाग कर रहे हो ना? देखल केरी देखो ठीक है फिर वो लेला के कई सेलफोन पर कॉल करती है और सब सामने आ जाता है तुम बुरे फसने वाले हो नहीं माडम शायद फर्वा ही सही रास्ता था काम काम फैशन बेवी तुम दोनों शांदार लग रही हो ज़रे ये चमक तो देखो उलाला और ये रहे हमारे जज़ और विजीता है ड्रम रोल प्लीज केटी जोहे मैरी ने कपड़ों पर कितना भी घर्च किया हो पर वो काबल केटी को हराने के लिए काफी नहीं था आपका ताउच मैडम खेक आने के लिए सभी का शुक्रिया त्री चिर्स मैरी तुम क्या कर रही हो ओ नहीं इनका अंत सही नहीं होगा उसका बोडी गाड उसे इनाम में पहसे का बैग दीता है वो खुद ही विजयता बन गई तुम ऐसा नहीं कर सकती रोक के दिखाओ आईफोन ताज तुम मजा कर रही हो ना चलो भी नहीं केक नहीं ओ नहीं हमारी प्राम कुईन का ताज उतर गया क्या होग सा था अब देखते हैं कि हम यहां से क्या उठा सकते हैं चोकलेट्स, स्वादिश्ट, ड्रिंक्स केरी तुम्हारी सबसे सची ग्रहक है वो हमेशा पूरा स्टोर खरीद लेती है वेवी मेली को बेस्ट आहिए और सिर्फ बेस्ट कैसा हो सकता है क्या तुम हमें मिला दो उस पैसे के लिए हाँ मेगा जिफ तुम्हारा है सारा का सारा ओ हाँ, क्या सबना है मुझे लगता है कि यह सचीख है और लो हमें इस सब के लिए एक विशाल बैक चाहिए और हाँ, वो खालिस सोने का होना चाहिए मेरी मैली, वो चली गई मुझे लगता है कि मुझे पता है कहा पकर लिया, पुद्धू मुझे नहीं लगता कि मैं भी दूर रह पाऊँगी कितना स्वादिश्ट सुनो ज़रा यह क्या है, गरी मा और मैली यहां है यहां कुछ तो ऐसा होना चाहिए जहां हमें अफोर्ड कर सके चिंता नहीं मैली, मा के बाद स्ट्रीट है सच में जब दुकान वाला नहीं देख रहा, मा चिप्स का एक डाग निकाल लेती है लो, बिलकल मौफ्ट, अगर तुभे कोई देख ना ले तो अरे हां, बढ़िया यह लो और लो, जब तक मा कहत बिलकुल कितना स्वादिश्ट हेई, चोको कैसी रहेगी? बुरा मत मानना, अगर मैं हां कहूँ, बढ़िया अब चलो, चलते है रुक जाओ, हमें देखना पड़ेगा कि तुम्हारे पास कुछ है की नहीं चुराया हुआ ए भगवान, यह देखने की जरूरत नहीं थी अगला पकड़ लिया, चुराया हुआ खाना तुम बड़ी परिशारी में हो मसी यह आई पोलीस, इन दो रुचोरों को में दुकाट से लेटाओ लो देखो एक शीशा, और अब सिक्योरिटी बस उसका चेहरा ही देख पा रही है तुम कुछ भी नहीं देख सकते केरी ने छूट बोला होगा, उससे लगा इस मज़़दार वीडियो को देखिए और लेला का फोन बंद हो गया चिंता रही वो नया निकाल लेती है क्या तुम विश्वास कर सती हो एलसा? उसके पास तो चार्जर में नहीं है चोड़ो भी, ये देखो एलसा? एलसा के पास भी फोन है वो मशूर ख्रू के पास अपना फ़नी वीडियो देखने आ दी है चार्जर धी नहीं शोड़ो, एलसा अपना एक मात्र फोन सड़क पर फेक देती है अमीरों को दिखाने के लिए पर तुमने किसी को तब बहुत खुश कर दिया ठीक है, बाई लड़कियो भागो, वापस दो प्लीस, भाईया मेरे बस शब नहीं है अमीरों मा वेल अराम कर रही है और गरीब मा से बाटती भी नहीं है कितना गलत केट दुबारा पूँचती है पर उसे मना ही मिलती है हमारी बिचारी लड़की हूँ, सिक्योरिटी और फटाक से उसका कोप दुबारा भर गई वावा बेबी वेल मेटी टुपकियों के मज़े ले रही है ये बढ़िया है इस लड़की को जिंदगी भर की चीहनी मिल जाएगी मुझे मा से जलन नहीं हो रही मेटे में मसा है बेबी वेल आइडिया सही देखकत हो मिन्टोज लो और वो उसे पी गई अब हम रुकते हैं तयार हो जाओ ये तो हाथसा होने वाला है या फिर को जकुजी ये चा नहीं होगा हे भगवान धंडा मीठा बबल बाथ सपनों की चीज हेलो हेलो आज हम अपने अगले स्कूल प्रेजडेंट कर चुनाव करेंगे पहली प्रत्याशी हेली स्कूल की बहतरी के लिए कितने बढ़िया और सही सुझाव हमारे विज्यान प्रोग्राम को काम की जरूरत तो है हाँ हचो बढ़ाकू अमीर लड़की तुम्हारे वोट खरीदने आई है जरा सोचो कि तुम कितनी क्यांटी खरीद पाऊगी अगर केरवेर को वोट करो चल भी बच्चो ये तो कमाल का चुनावी अभियान है अगर इसे ये कह सकते है तो माफ करना हेल्स राजीती में अपने भविश्य को अहल विदा कह दो तुम्हे स्कूल को अमीर कर दिखाया क्यारी और ये काफी नहीं है लाइन बनाओ केरी के लिए वोट माने क्यांटी के लिए वोट बहुत चलो पक्रो हेली तो कही ठहती ही नहीं अगर वो दो प्यास उठाती है और एक केस वो केस को केरी के पास रखती है कौन सोचेगा कि वो ख्रास को रिश्वत देगी प्यास से हमें ये नहीं चाहिए उन सब ने कहा केरी का प्लान काम कर रहा है वो ध्यारती अपनी सबजियां वापस लड़की पर फेख देते हैं हमें चलना चाहिए कुछ खाने का जब है हम बलकुल खौलो केट के विकल पच्चे नहीं है पर अमीर क्योवी में गया है केट को कुछ चाहिए ठीक है देखते है हे भगवान इतने सारे स्वातिश नाक्स अंगिनर्ट समभाव नाएं है अगर हम एक छोटा सबाइट लेंगे तो वेल को पता नहीं चलेगा वाहा कितना बढ़िया ठुरा और ले लेते हैं कुछ पीने की भी ज़रुरत है और ऐसे केट पूरा क्यूबी साफ कर देती है हे भगवान गरबर हो गई मैं कहीं चली चाओंगी नाम बदल लूँगी सरुरत नहीं केट फंदर डालती है जाओ अब मोध हो लो अरे नहीं वा भूकी है और अमीर क्यूबी में गर्ते के सिवा और कुछ भी नहीं अरे यार अब क्या करें बस छिल के बिचे है बस वे अगुस्से में है वो तुमें पकड़ लेगी केट मैं बहुत ध्यान रखने वाली हूँ पकड़ दिया तुम ही कैंडी चोड़ो अरे नहीं अभी हम बच्चे नहीं है तुम मेरे साथ आ रही हो मिस माफ करना केट मिशन फेल्ड अरे यार तुम अंदर क्यों हो बेबी सी एलसा लाच बहुत ही बेकार है हमारे पास अपल कोर के अलावा कुछ नहीं है मा एलसा बूकी है माने पूचा तुम्हारे पास पैसे है बी आर वी मुझे लगा पासवाले बर्गर जोईल पर नौकरी है विचारी एलसा पर तुम अब क्या करने वाली हो किसी तरह पैसातों का माना ही है कोई भी एलसा के फ्लायर्स नहीं लेता पुरा बहुत हो गया शायद हम थोड़ी गारिया साफ कर ले सुना है बढ़िया ठित मिलती है स्क्रॉब अड़ ओ और हो गया तैसे लगी तुम्हारा दिमाग तो ठीक है अब क्या एलसा थोड़ा आराम करने लगती है और तब ही किसी ने कुछ नगत डान में दे दिये क्या बाद है हमने इतना पैसा कमाया क्या अब घुनने चले क्लास में बाद बनाते हुए ये आई केट ये तो धेर सारी कितावे है वेल हसी वो कभी नहीं कर सकती उसका सारा काम और कितावे इस महेंगे लाप्टॉप पे है वड़िया ये टीचर से अप्रूवट है पिचारी केट ये सामान इधर उधर लेकर खूम रही है पर जब मस जी अपना आपल फेकती है आईटिया केट जाकर कच्रा ले लेती है हम अपना खुद का आपल लाप्टॉप बना रहे है पर मैं नहीं कहूंगी कि ये काम करता है वेल हस्ती है ये देखो क्या तुम फोटोस निकाल सकी हो जैसे कि वेल की बहामास ट्रिप वाली आप बस ये कागस बदला है ये रही कुछ मेरी ट्रिप की ओ देखो कुछ नहीं था और वीडियो का क्या ये थूड़ा मुश्किल हो सकता है हम ये कैसे करेंगे केट हमारे पास मिस टी का रियल टाइम वीडियो है बस देखो ये अच्छा है इस एपिसोड में मिस टी को मिला चौकलेट शावर ए भगवाण ये तुम गई डिटेंशन में मिस केट वेलकूप बहुत हसी आती है लगता है कि ये लाप्टॉप केट को प्रिंसिबल के ओफिस में पहुचाने के लिए पढ़िया है हलो क्लास आज मिस सैमे ने फ्री रिटिंग ताइम दिया है ये सब भी अपनी पसंदिदा किताबे निकालो और उन पेजिस को पलतो ओ आपकी क्लास बहुत अच्छी है मिसे ठीक है मैं वापस हूँ चलो डिसकस करें थोड़ा रुको मिसे मुझे नहीं लगता वो तुम्हारे प्यारे स्टुडेंट्स है क्या ये सब सो रही है पर मुझे लगा लगता है मुझे ये नहीं सोचना चाहिए था कि वो अपनी किताबों में इतने गुम है ये बस एक नाटक था ओ बिल्कुल नहीं मिसे क्राइम सीन को इन्वेस्टिगेट करने जा रही है ओ पेपर मार्क तुमको डिटेंशन मिलती है लगता है मिसे को इन बदमाशों को सबक सिखाना होगा चलो ये करते हैं वेकी वेकी बदमाश हाँ? दोस्तो उठो लगता है तुम तीनों ने आज का लेसन सीख लिया है जो तुमको मिला था अब लेसन प्लैन पर वापस जलते हैं हम कहां थे? ओ चैप्टर थ्री परफेक्ट ओ मार्क दाही ना पैर बाईयोर नहीं बाया पैर दाईयोर देखने के लिए शुक्रिया दोस्तो ये ब्लूपर्स आपके लिए सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन जरूर दबाए हम आपसे फिर विलेंगे अलविदा